हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका एक नए व्लॉग में, जिसमें आज हम आपके सामने लेकर आए हैं Mahindra Thar four by two rear wheel drive. ये महिंद्रा की बैजिंग, ग्रिल, एक मस्कुलर ग्रिल, हेडलाइट्स, बम्पर पर थार, जो कि अपने आप में एक अच्छा लुक देता है, एक यूनिक लुक है, और बम्पर इसका काफ़ी आगे है, आपको पता ही है। ग्राउंड क्लियरेंस जो कि ऑफ रोडिंग के लिए बहुत ही बेहतर है। साइड से दिखाते हैं, साइड में थार की badging, tyres 18 inches alloys, CEAT के टायर्स हैं, टायर साइज़ है 225 65 आर, काफ़ी बड़े टायर हो जाते हैं ये। और एक बार फिर से मिरर पर थार, ये है बोनट पर, तो ये बोनट की एक फिनिशिंग देखिए, बोनट का डिज़ाइन देखिए, अपने आप में एक मस्कुलर बोनट दिखता है। अब ये साइड प्रोफाइल दिखाता हूँ मैं आपको। साइड प्रोफाइल देखिए, साइड प्रोफाइल से गाड़ी की एक अलग ही लुक है। सिर्फ वैसे ये फोर बाई फोर और फोर बाई टू सेम है, बस फोर बाई फोर में यहाँ पर फोर बाई फोर लिखा होता था जो आपको नहीं मिलेगा फोर बाई टू में, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी नहीं होता है, और फोर बाई फोर में यहाँ पर फोर बाई फोर की बैजिंग होती है। ये आपको फिर ये बैक साइड, बैक साइड पे भी आपको सेम ही मिलेगी, क्योंकि कोई ज़्यादा, क्योंकि इसमें फोर बाई फोर और फोर बाई टू में कोई भी मतलब आपको कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। थार आपको 10 लाख रुपए में 18 लाख वाला मज़ा दे रही है। तो thanks to Mahindra कि एक आम आदमी के बजट में भी अब ये थार है। हम और आप जैसे लोग भी अब ये थार ले सकते हैं। ये बूट स्पेस वही सेम बूट स्पेस काफ़ी हो जाता है। ये ऊपर का शीशा खुल जाता है, आगे से ये ऐसी दिखेगी, सीट फोल्ड हो जाएंगी। मैंने सिर्फ एक ही सीट फोल्ड कर रखी है, बाकी ये दोनों सीट फोल्ड हो जाएंगी। शीशा बंद। अब आपको अंदर बैठ के भी दिखाते हैं। अंदर से आप दरवाजे देख रहे हो, इसके डोर्स वैसे ही हैं, वही सेम कंट्रोल्स, थार की बैजिंग, बॉटल, बॉटल रख सकते हैं आप यहाँ पर।
वही सॉलिड फुटरेस्ट। अंदर चलिए, अंदर देखते हैं, अंदर दिखाते हैं, अंदर भी देखते हैं कि कोई डिफरेंस है या वही सेम है। ये देखिए, वही हैंडल है, वही कंट्रोल्स, महिंद्रा की badging, same meter, AC vents वही सेम, मतलब कोई चेंजेस नहीं है इस गाड़ी में। वही की है, सेम की, सेम म्यूज़िक सिस्टम, इसकी स्क्रीन भी सेम साइज़ है और सीरियल नंबर्स भी उस पहले की तरह ही दे रहे हैं। और ये इसमें काफ़ी जगह हो जाती है। ये बिल्कुल हार्ड प्लास्टिक है, पहले वाली फोर बाई फोर की तरह। और ये आपको सेम वैसे ही आगे जगह नीचे रखने कुछ भी रख सकते हैं आप इस जगह में। फोर बाई फोर के में आपको पहले पता था कि यहाँ पर फोर बाई फोर का गियर आता था, जो कि अब नहीं है। ये पीछे की सीट्स, पीछे की सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल हैं। ये स्पीकर्स दे रखे हैं, एक स्पीकर यहाँ है, दूसरा स्पीकर्स यहाँ है, दो स्पीकर्स, ये ट्विटर्स हो गए इसके दोनों, लाइट हो गई। यहाँ पर ये आपको आफ्टर मार्केट हैंड रेस्ट लगवाने पड़ते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, आपको लगवाना है या नहीं लगवाना है। लेकिन अगर आप हैंड रेस्ट वगैरह बाहर से लगवा लेते हैं तो गाड़ी में एक अलग ही लुक आ जाती है। बाकी सबकी अपना ये अलग-अलग पसंद है। यहाँ पर एसी वेंट्स हो गए। ये जो जगह है यहाँ पर पहले फोर बाई फोर की जगह आती थी, यहाँ पर फोर बाई फोर का गियर होता था, लेकिन अब आपको अपने फ़ोन भी रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन अब आप ये फ़ोन की जगह बन गई है। यहाँ पर एक स्पीकर हो गया, एक साइड में हो गया। तो गाड़ी में कुल मिला के कोई कमी नहीं है, गाड़ी पहले जैसी ही आपको मिलेगी। जो हमें 19 लाख की थार पड़ती थी, अब वो हमें सिर्फ और सिर्फ 10 लाख में हमें वो थार मिल जाएगी, वो भी बिल्कुल सेम, बिना किसी डिफरेंस के। हाँ, थोड़ी बहुत बस इंजन थोड़ा छोटा कर दिया है, बाकी इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं है।